दोस्तों Knowledge Max में स्वागत है आपका। <clears throat> कई बार ऐसा होता है कि आप एयरपोर्ट पे गए किसी को रिसीव करने के लिए या आप किसी को छोड़ के आए हैं तो आपको ये नहीं पता होता वो कब वहाँ पहुंचेगा या इस समय कहाँ पर है। ऐसा ही दूसरे केस में होता है, आप किसी को रिसीव करने गए हैं और उसकी फ्लाइट आ रही है, आपको ये पता नहीं है, सब बार बार समय चेंज हो रहा है एयरपोर्ट पे, लेकिन आपको पता नहीं इस समय फ्लाइट कहाँ पर है। कितना अच्छा हो अगर आपको फ्लाइट इस समय कहाँ पर उड़ रही है ये पता चल जाए, लाइव live Tracker. बस में अगर कोई आ रहा है, कार में कोई अगर आ रहा है तो आप फोन करके पूछ सकते हैं कि आप कहाँ पर हो, लेकिन फ्लाइट में पॉसिबल नहीं है, वहाँ कम्युनिकेशन नहीं हो पाता है। इसीलिए live flight Tracker मैं आपको आज दिखाने वाला हूं कि किसी भी फ्लाइट को आप चेक कर सकते हैं कि इस समय वो फ्लाइट कहां पर है, कहां उड़ रही है, कितनी हाइट पे उड़ रही है, कितनी स्पीड से उड़ रही है, किस तरफ उसका मुंह है, किस तरफ जा रही है, कौन सा रूट उसने फॉलो किया है, हर चीज आप देख सकते हैं। फ्लाइट कौन कौन से देश के ऊपर से उड़ के और कहां जा रही है, क्या उसका प्लान रूट था। तो दोस्तों ये सारी चीज मैं आपको दिखाने वाला हूं, बहुत ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है ये और बहुत हैंडी है। जब भी आप किसी को रिसीव करने जाएंगे या जाना होगा तो आप फ्लाइट की पोजीशन देख के अपने घर से निकल सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है ब्राउजर में, एक मिनट दीजिए मुझे, आपको जाना है ब्राउजर में। उसके लिए कुछ बहुत ज्यादा नहीं करना है, यहां पर जाके गूगल पे आप लिख सकते हैं live flight tracker, Air India छोड़ देते हैं, live flight Tracker ये आप कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या है दोस्तों, कुछ ऐसी साइट हैं जो सारी फ्लाइट्स की डिटेल आपको दिखाती हैं, जैसे फ्लाइट अवेयर डॉट कॉम या एक और फ्लाइट, एक और होता है flight radar dot com, flight radar twenty four dot com. तो फ्लाइट अवेयर को हम खोल लेते हैं। सिग्नल में लग रहा है कोई दिक्कत आ गई है, नेटवर्क में, इंटरनेट में थोड़ा सा स्लो क्या, काफी स्लो हो गया है, मेरी इंटरनेट तो बहुत फास्ट है। Live flight Tracker, तो ये है, ये वेबसाइट है UK flight aware dot com, site का नाम है फ्लाइट अवेयर डॉट कॉम। दोस्तों नेटवर्क में शायद कोई दिक्कत आ गई है, एक मिनट देना मुझे, आ गया। तो आप देख सकते हो जैसे ही आपने फ्लाइट अवेयर डॉट कॉम खोला, इसका नाम मैं आपको दोबारा दिखा देता हूं, दोबारा लिख के बता देता हूं, I think कुछ ज्यादा अच्छा रहेगा ताकि आप भविष्य में अगर खोलना ही पड़े तो आप देख सकते हो उसको।
फ्लाइट अवेयर डॉट कॉम है इसका नाम, flight F L I G S T A W R E dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पर जाकर आप चेक कर सकते हो। देखो दुनिया में अभी इतनी फ्लाइटें टेक ऑफ कर रही हैं, मैं और थोड़ा छोटा करके आपको दिखाता हूं ताकि और अच्छा आपको दिखे। ये इतनी फ्लाइटें दुनिया में टेक ऑफ कर रही है। एक एस्टिमेट के हिसाब से एक समय पर लगभग पैंतालीस हजार फ्लाइटें, लगभग पैंतालीस हजार फ्लाइटें हवा में होती हैं। और इस फ्लाइट, जो भी फ्लाइट आपको चेक करनी है उस फ्लाइट की, क्योंकि इतनी फ्लाइट में देखना कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जो भी फ्लाइट आपको चेक करनी है आपको यहां पर उस फ्लाइट का नाम लिखना। मैंने लिखा एयर इंडिया, देखिए आ गया एयर इंडिया। और फ्लाइट का नंबर ले लेते हैं वन एट सेवन। तो दोस्तों फ्लाइट वन एट सेवन को मैं सर्च कर देता हूं उस सर्च बटन पर क्लिक करके, और देखिए ये फ्लाइट है अभी इन रूट, ये लगभग नौ घंटे में टोरंटो पहुंच जाएगी। ये फ्लाइट है नई दिल्ली से टोरंटो के लिए, टर्मिनल वन पे आएगी टोरंटो में। और यहां से गेट नंबर छब्बीस ए से इसने लीव किया है, छब्बीस ए से ये चली है और छह घंटे पैंतालीस मिनट हो गए इसको चलते हुए। एक घंटा बाईस मिनट लेट है ये फ्लाइट। लेट होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं और पायलट हवा में जाने के बाद जब लंबी फ्लाइट होती है उसको रिकवर कर लेते हैं, कभी शॉर्टकट मार के, कभी थोड़ा सा हाइट ज्यादा बढ़ा के, तो इस तरीके से काम कर लेते हैं। नौ घंटे तैतालीस मिनट अभी बचे हुए हैं। अब मैं आपको इस फ्लाइट का लाइव ट्रैकिंग दिखाता हूँ, ये फ्लाइट कैसे चल रही है। ये देखिए ये रूट आ गया है। अभी ये फ्लाइट फिलहाल यहां पर है। ये कौन सी जगह है आप देख सकते हो यहाँ पर, ये इस रूट पे फ्लाइट है। तो मैं इसमें ले लेता हूँ, ये बाकी चीजें इसमें ब्लॉक हैं क्योंकि हम इसको नहीं देख पाते हैं। नियर बाई एयरपोर्ट डाल देते हैं, वो दिख जाएगा। ओके, तो ये कोई एयरपोर्ट है इसके आसपास, बी जेड के, वहां के आसपास ये फ्लाइट चल रही है, फिर आगे आगे चलती चली जाएगी। ये देखिए, और इसको जाना कहाँ है वो रूट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इस फ्लाइट को ऐसे जाना था दोस्तों, धरती का चक्कर लगा रही है, ये इसका रूट बनता है कहां से, दिल्ली से टोरंटो। लेकिन इसने क्या किया, ये यहां से चला और यहां से शॉर्टकट मार दिया क्योंकि फ्लाइट लेट हो गई थी, तो इसने अपने जो रूट को कवर करने के लिए, अपने समय को कवर करने के लिए इसने यहां से शॉर्टकट मार दिया। ये देखिए यहां से जाके ये शॉर्टकट मारा इसने, ये देखिए। और ये दिखा भी रहा है। अगर आप यहां पर जाकर इसको, मैं इसकी आपको चला के दिखाता हूँ रिप्ले कैसे चला है ये। यहाँ से इसने टेक ऑफ का स्पीड बढ़ा देता हूँ, हंड्रेड एक्स कर देता हूँ। देखिए ऐसे ऐसे इसको जाना ऐसे था, लेकिन ऐसे इसने चला है ये, ये यहां से टर्न मारा, फिर इसने चढ़ गया ऊपर।
साथ में घूम रहा है India one eight seven, Boeing triple seven जहाज है ये, और यहाँ से ये ऐसे चल के चला गया। अब फिलहाल ये यहाँ पर है, देखिए दिखा रहा है आपको बिल्कुल। अब ये जहाज यहाँ पर है और ये यहाँ से चलेगा। आप हमेशा इसको चलते हुए देख सकते हैं, ये चलते हुए दिखाएगा आपको। अभी मैंने इसको रिप्ले किया है, इन रूट में जब करूंगा तो आपको चलते हुए दिखाएगा ये। तो दोस्तों ये वो साइट है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं और, अ, आप किसी को भी अगर आपको रिसीव करने जाना है या किसी को छोड़ने जा रहे हैं तो ये फ्लाइट का ये डिटेल है, ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, फॉर्मेट फॉन्ट्स, और थोड़ा 24 कर देता हूँ। ये देखिए, सिर्फ इतना लिखेंगे तो भी चलेगा, flightware dot com, that's it, और आपको कुछ नहीं लिखना, फ्लाइटवेयर डॉट कॉम ये आप लिख दीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो दोस्तों ये चीज आज जरूर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। Knowledge Max को जरूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबाना। Please share the video. Thank you very much, take care, जय हिंद।